ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ माघ मास की पूर्णिमा तिथि के बारे में संपूर्णता से सभी जानकारियां शेयर करने जा रही हूं। maghi purnima जिसे हम कहते हैं, देखिए वैसे तो हर मास में पूर्णिमा की तिथि आती है, लेकिन कुछ पूर्णिमा जो होती है वो बहुत महत्व रखती है हमारे धर्म में, तो उसी में एक है maghi purnima. देखिए, पूर्णिमा की तिथि का महत्व जो होता है वो स्नान दान के लिए होता है। पूर्णिमा की तिथि होती है समर्पित भगवान श्री हरि विष्णु के सत्य नारायण स्वरूप को। इस दिन हम भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करते हैं, माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, तुलसी पूजन करते हैं। देखिए, बहुत महत्व हो जाता है इन पूजन का आज, खास तौर पर पूर्णिमा की तिथि में। पूर्णिमा की जो भी लोग व्रत धारण करते हैं वो सुबह से अपनी पूजा को शुरू करते हैं और चंद्रोदय के बाद, चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही मीठा खाकर व्रत खोलते हैं। तो चंद्र पूजन का आज के दिन बहुत महत्व होता है। देखिए, पूर्णिमा का जो व्रत लोग करते हैं, जिनकी भी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति ठीक नहीं है, चंद्रमा नीच के हैं, तो चंद्रमा से शुभ फलों की प्राप्ति के लिए पूर्णिमा का व्रत बताया जाता है। तो पूर्णिमा का व्रत वो लोग धारण करते हैं। अब आज के दिन पूर्णिमा, maghi purnima का जो महत्व मैं बता रही हूँ दोस्तों, वो बताऊं उससे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो LIKE जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, maghi purnima, जैसा कि मैंने बताया कि पूर्णिमा तो हर मास की महत्व रखती है, लेकिन आज maghi purnima का महत्व इसलिए ज्यादा होता है, जिस प्रकार से देखिए कार्तिक स्नान किया जाता है, उसी प्रकार से कई जो भक्त होते हैं वो माघ स्नान करते हैं पूरे माघ मास में, मतलब कि पौष पूर्णिमा से शुरू होकर माघ मास की पूर्णिमा तक स्नान किया जाता है। इस मास का महत्व ऐसे भी मान लीजिए कि इस मास में बहुत महत्व होता है गंगा स्नान का, किसी भी तीर्थ स्थल पर यमुना स्नान का। दोस्तों, जो भी पवित्र नदियों में माघ मास में स्नान करता है उसको बहुत ज्यादा शुभ फलों की, पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। भगवान श्री विष्णु की, भगवान श्री कृष्ण की कृपा वैसे व्यक्तियों पर हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, प्रयागराज में पूरे पौष पूर्णिमा से लेकर माघ पूर्णिमा तक कल्पवास चलता है। जो भी साधक, जो भी संत सन्यासी वहां पर पहुंचते हैं और पूरे संयम के साथ में वहां पर साधना, अपने अपने देवताओं की, अपने अपने गुरुओं की साधना करते हैं, उसको कल्पवास कहा जाता है। एक महीने का एक कल्पवास चलता है जो कि पौष पूर्णिमा से शुरू होकर समाप्त होता है माघ मास की पूर्णिमा पर। माघी जो स्नान है उसका उद्यापन, समापन भी maghi purnima के दिन ही किया जाता है। माघ मास की पूर्णिमा का देखिए खास तौर पर पूर्णिमा के दिन का महत्व होता है। सब बताया गया है शास्त्रों में कि भगवान श्री हरि विष्णु आज गंगा में निवास करते हैं, तो ऐसे में जो भी लोग गंगा स्नान करते हैं ना, बहुत शुभ फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि जो माघ मास की पूर्णिमा है वो तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है, और जो भी लोग व्रत धारण करेंगे वो व्रत किस दिन करेंगे, स्नान और दान किस दिन किया जाएगा। बहुत ही ध्यान से आप समय नोट कर लीजिए। तो माघ मास की जो पूर्णिमा तिथि है वो शुरू हो रही है 23 फरवरी को दोपहर में तीन बजकर तैंतीस मिनट पर और पूर्णिमा की तिथि समाप्त होगी 24 फरवरी को शाम में पांच बजकर उनसठ मिनट पर। तो ऐसे में देखिए उदया की जो तिथि है पूर्णिमा की वो हमें मिल रही है 24 फरवरी को। लेकिन जो भी लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं उनके लिए देखिए चंद्र दर्शन का बहुत महत्व होता है। तो चंद्र दर्शन का समय तो देखिए चंद्रोदय तो आपको 24 फरवरी को नहीं मिलेगा, वो मिलेगा आपको 23 फरवरी को। तो जो भी लोग बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से सुन लीजिए कि जो भी लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं वो 23 फरवरी को व्रत करेंगे। जो भी लोग स्नान दान आदि करेंगे वो 24 फरवरी को उदया तिथि में पूर्णिमा मानते हुए करेंगे। कई जगहों पर देखिए व्रत भी 24 फरवरी को भी धारण किया जाएगा। तो जैसा भी आपके परिवार में हो रहा हो, आपके आस पड़ोस में हो रहा हो, आपके आचार्य बताते हैं, आप उस हिसाब से भी कर सकते हैं। अब पूर्णिमा के व्रत में चंद्रोदय के समय का बहुत महत्व होता है, तो चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोला जाता है। आज के दिन देखिए माघी पूर्णिमा के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की हमें विशेष पूजा आराधना करनी है। तो किस प्रकार से हमें पूजन करना है ये भी जान लेते हैं। देखिए जो लोग व्रत करते हैं पूजन तो वो करते ही हैं, जो लोग व्रत नहीं करते हैं वो भी इस विधि से पूजन कर सकते हैं शुभ फलों की प्राप्ति के लिए अपने जीवन में। जो लोग सत्यनारायण स्वामी की पूजा करवाते हैं, आज कई लोगों के यहाँ देखिए सुबह का ही प्रचलन है तो सुबह ही पूजन हो जाता है, और कई लोग शाम में, क्योंकि सत्यनारायण कथा जब होती है ना तो रात्रि जागरण का महत्व होता है, तो कई लोगों के यहाँ शाम में होती है। तो आप ये भी देख लें कि जब भी आपको व्यवस्था हो, और अब देखिए क्योंकि समय का भी थोड़ा अभाव होता है तो ऐसे में भी समय देखकर निकाल करके हमें पूजन करवाना होता है, कथा करवानी होती है, तो आप सुबह भी करवा सकते हैं और शाम में भी करवा सकते हैं। अगर सुबह करवाते हैं तो 24 तारीख को करवाएं, और अगर शाम में करवा रहे हैं तो नोट ये कर लें कि शाम में अगर सत्यनारायण कथा आपके यहाँ होती है तो वो 23 फरवरी को करवाएं। अब दोस्तों आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी का आपको पूजन करना है। आज के दिन भी जैसे कि हम एकादशी के व्रतों में भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करते हैं, जैसे पीले पुष्प अर्पित करते हैं, पीले वस्त्र देते हैं, यज्ञोपवीत, पीले फूल और पीले नैवेद्य ही हम भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करते हैं, क्योंकि उन्हें ये सभी पीली चीजें बहुत प्रिय है। माता लक्ष्मी की तिथि होती है पूर्णिमा, और बहुत आज के दिन माता लक्ष्मी को हम कुछ ऐसे छोटे-छोटे कार्य कर कर ही प्रसन्न कर सकते हैं और बहुत शुभ फलों की प्राप्ति होती है। आज जो हम ये माता लक्ष्मी के निमित्त कर्म करते हैं बहुत जल्दी फलित होते हैं। तो जो भी लोग आर्थिक लाभ चाहते हैं, धन संचित करने में परेशानी है तो माता लक्ष्मी की पूजा आराधना आज आपको विधि विधान से करनी चाहिए। आज के दिन पूर्णिमा की तिथि में आप सुबह भी माता लक्ष्मी की पूजन कर सकते हैं, लेकिन शाम के समय मतलब कि चंद्रोदय के बाद 9 से 10 के बीच में, कई लोग तो देखिए मध्यरात्रि में पूजन करते हैं पूर्णिमा की तिथि में माता लक्ष्मी का, तो आप अगर चाहें तो इस प्रकार से करें, माता के मंत्रों का जप करें। आप रात्रि में अगर करते हैं तो ज्यादा फल देते हैं, आप सुबह में भी कर सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब पूर्णिमा का जो लोग व्रत करते हैं, जैसे मैंने बताया कि इस बार 23 फरवरी को अगर आपके यहाँ व्रत हो रहा है तो व्रत के बाद में पूर्णिमा की तिथि में सुबह से लोग फलाहार करते हैं और, और शाम में एक समय मीठा भोजन खाने का विधान है, तो आप मीठा भोजन कर सकते हैं। अब दोस्तों आज के दिन दान का क्या दान करना चाहिए? देखिए माघी पूर्णिमा है तो आज के दिन हमें तिल का दान जरूर करना चाहिए। दोस्तों आज के दिन देखिए बहुत सारी चीजें, जैसे आप वस्त्रों का दान करें, जरूरत की जो भी चीजें हैं जरूरतमंदों का अन्न का दान करें, पैसों का दान भी आप कर सकते हैं, लेकिन तिल का दान आज आपको जरूर करना चाहिए, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब देखिए क्योंकि यहाँ पर जो सर्दियां हैं, जो ठंड का मौसम है वो समाप्त हो रहा है, तो हिसाब से जो भी इस समय की जरूरत की चीजें हैं वो आपको जरूरतमंदों को दान में देनी चाहिए। अन्न का दान, बने हुए भोजन का दान, ये तो बहुत ही शुभ होता है। पूर्णिमा की तिथि या किसी भी खास विशेष दिवस पर हम करते हैं तो ऐसा आप बिल्कुल कर सकते हैं। अब कुछ ऐसे कार्य जो माघी पूर्णिमा पर आपको जरूर करना चाहिए। आपने सभी देवी देवताओं का पूजन कर लिया, स्नान जैसे मैंने बताया कि आपको पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। अगर नहीं कर पा रहे हैं पवित्र नदी या गंगा यमुना में स्नान, तो आपको अपने नहाने के जल में थोड़ा सा पवित्र किसी भी तीर्थ का, चाहे वो गंगा का हो जल, यमुना का हो जल या किसी और तीर्थ का जल हो, आपको मिला करके स्नान करना चाहिए। दूसरा कार्य, आज के दिन तिल से आपको हवन मतलब आहुति जरूर करनी चाहिए। तीसरा कार्य, आज के दिन पीपल वृक्ष को जरूर सिंचित करना है। जल में थोड़ा सा दूध मिलाएं, थोड़ा शक्कर मिलाएं, थोड़े से तिल डाल करके, एक पुष्प डाल करके पीपल वृक्ष को सिंचित कीजिए। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, भगवान श्री विष्णु की कृपा आपको मिलती है। आज के दिन आपको चौथा कार्य करना है। जैसे देखिए तुलसी मैया की तो हम रोज पूजा करते हैं, लेकिन आज के दिन पूजा के बाद परिक्रमा भी ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः कहते हुए कम से कम 11 परिक्रमा माता तुलसी की जरूर कीजिए। एक शुद्ध घी का दीपक लगाइए, रोजाना की तरह जैसे पूजन करती हैं, और 11 परिक्रमा आपको करनी है। आप ये सुबह भी कर सकती हैं, आप ये शाम को भी कर सकती हैं। आज के दिन अगला कार्य, माता लक्ष्मी को आपको भोग, विशेष भोग जरूर अर्पित करना चाहिए। ये कार्य जैसा मैंने बताया आपको शाम के समय ही करना चाहिए, रात के समय माफ कीजिएगा करना चाहिए। 9 से 11 के बीच आप कभी भी कर सकते हैं। मखाने की खीर बनाकर माँ को भोग लगाएं, बताशे भोग लगा सकते हैं, मखाने भी आप भोग लगा सकते हैं और खीर बना करके भी थोड़ा केसर डाल करके माँ को भोग लगाएं। तो ये ऐसे कार्य हैं जो अगर आप आज माँ की पूर्णिमा के दिन करते हैं, माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हमेशा आप पर बनी रहती है, आपके जीवन में हमेशा शुभ फलों की आपको प्राप्ति होती है। तो उम्मीद करती हूँ ये जो सभी जानकारियां इस वीडियो के जरिए मैंने आपके साथ शेयर की है आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो LIKE जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।